पीनियल के स्राव को योगिक शब्दावली में अमरित कहा जाता है क्योंकि जब वो रिसने लगता है तो आपकी हर चीज मधुर और सुन्दर हो जाती सेक्शुयलिटी उसे सीमित नहीं करती बल्कि भौदिक्ता के साथ अत्यदिक पहचान उसे सीमित करती अगर आप उसे बहुत महत्वपूर्ण बना देते हैं तो आप विक्रित दिमाग के हो जाएंगे अगर आप उसे मिटाने की कोशिश करेंगे तो आपका दिमाग और भी विक्रित हो जाएगा एक 92 साल का बुढ़ा आदमी फुल मेडिकल जांच के लिए अपने डॉक्टर के पास गया डॉक्टर ने उसकी जांच की और वो बोले मेरे बुजर्ग दोस्त अपनी उम्र के हिसाब से आप बहुत अच्छा कर रहे हैं सब कुछ बहुत बढ़िया है मगर उस आदमी ने पूछा मगर डॉक्टर मेरी सेक्स लाइफ का क्या तो डॉक्टर ने पूछा उसके बारे में सोचना या उसका सपना देखना आप जितना किसी चीज के बारे में ना सोचने की कोशिश करते हैं उतना ही आप उसके बारे में सोचने लगेंगे मन की प्रकृती ही ऐसी है तो कई वज़े हैं कि कोई व्यक्ति सेक्स में लिप्त होता है कुछ के लिए वो सिर्फ सुख है कुछ के लिए ये बंधन और सहचरे को मजबूत करने का एक तरीका है वरना लोग महसूस करते हैं कि वे एक दूसरे से दूर हो रहे हैं वो भले ही ठीक हों मगर बहुत से लोगों के दिमाग में ये बसा होता है कि अगर वो सेक्शुली सक्रिय नहीं हैं तो वो वास्तव में दूर हो रहे हैं ये सच नहीं है आप किसी से बहुत करीब हो सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि शारीरेक रूप से जुड़े होए हो, है ना? मगर समाज के दिमाग में ये होता है, खासकर दुनिया के एस हिस्से में लोग बड़े पैमाने पर मानते हैं कि अगर सेक्श्वालिटी नहीं है, तो वास्तव में आपका रिष्टा नहीं है, वास्तव में रिष्टा शब्द, मुझे समझने में थोड़ा समय लगा कि यहां अगर आप एक रिष्टा कहते हैं, तो आपसे ये समझने की उमीद की जाती है कि यह सेक्स अधारित रिष्टा है, बाकी कुछ रिष्टा नहीं है, अगर मेरा आपके साथ बहुत मजबूत रिष्टा हो सकता है, और आपके शरीर से मेरा कोई संबंध नहीं हो सकता, है ना? मैं किसी भी तरह आपके शरीर के प्रति आकर्शित ना होते हुए भी आपके साथ बहुत मजबूत रिष्टा रख सकता हूँ, मगर उन सभी संभावनाओं को पूरी तरह नकार दिया गया है, एक रिष्टे का मतलब है कि आपको किसी रूप में शारीरिक तोर पर शामिल हो क्योंकि कहीं न कहीं शरीर के साथ हमारी पहचान, पहचान के सामान्य स्तरों के परे चली गई है, ये शरीर के साथ अत्याधिक पहचान है, इसलिए शरीर आधारित रिष्टे समाज के मूल बिंदू बन गए है, जो अपने भौतिक शरीर से बहुत जुड़ा है, वो ऐसे तरीके हैं, जिनसे आप कुछ ऐसा पा सकते हैं, जो इससे कहीं अधिक बड़ा है. एक बार आप इससे बहतर कुछ चक लें, फिर मुझे आपको बताना नहीं पड़ेगा, इसे छोड़ दो या उसे छोड़ दो, वो वैसे ही खत्म हो जाएगा, है न? कुछ साधना की तरीके हैं, जो सेक्श्वालिटी से अधिक तीव रहें, जो सेक्श्वालिटी से अधिक आनंद मैं हैं. एक स्तर पर यदि आप इसे देखें, योग के सभी आयाम किसी ना किसी तरह आखिरकार पीनियल को सक्रिय करने की कोशिश करते हैं, क्यूंकि एक बार जब वो रिसने लगता है, तो आपकी हर चीज मधुर और सुन्दर हो जाती है, वो एक पूरा भीतरी सुख पैदा करता ह जिससे सभी बारी सुख बच्चों की चीज की तरह लगने लगते हैं, यही वज़य है कि योगी सिर्फ आँखें बंद करके बैठते हैं, इसलिए नहीं कि वो सुख के खिलाफ हैं, वो छोटे सुखों के खिलाफ हैं, बस यही हैं तो शामभवी, इससे एक चीज जो होती है, यह पीनियल सराव को बहुत हद तक उत्तेजित करती हैं, जिससे आप दिन भर एक दरह की मिठास में भीगे रहते हैं, यह आपको परमानंद और आनंद की एक स्थिती में छोड़ देती हैं, क्यूंकि पीनियल ग्लैंड सक्रिय ह होता है, यह आपके शरीर विज्ञान का एक पहलू है, जो आपकी चेत्रा के काफी करीब है, बाकी शरीर विज्ञान गुजर बसर के बारे में हैं, मगर पीनियल ग्लैंड आपके शरीर विज्ञान का एक पहलू है, जो भौतिक से परे जाने के बहुत, बहुत करीब है, योगिक परंपरा में इस मिठास को अमरित या सुधा या जीवन अमरित कहा जाता है अगर उसकी एक बूंद शरीर में आ जाए तो अचानक पूरा शरीर शीतल हो जाता है पूरे सिस्टम में चिकनाई आ जाती है, वो आसानी से काम करता है शरीर की हताशा चली जाती है, मन की हताशा चली जाती है अमरित का अर्थ है कि आपने अपना सुख पा लिया है अगर आप अपने अंदर बहुत आनंदित हैं तो आपने अपने अंदर अमरित पा लिया है आप काफी आप सुखद्दा की चरम अवस्था में हैं अब लोगों के साथ होना, उनसे सुख निचोड़ने के लिए नहीं है, लोगों के साथ होना बस, बस उनके साथ होना है, अब आप वास्तव में प्रेम करने लाइक हैं, वरना वो सिर्फ एक खुल या सिमसिम वाली चाल है, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ का मतलब है, कि चाहे आप पर विश्वास हो या नहीं, उस पल के लिए वो आप पर विश्वास करते हैं, क्योंकि उन्हें भी किसी चीज़ की जरूत है, आपको भी किसी चीज़ की जरूत है, है ना? ये जैसे आप जानते हैं अली बाबा और चालीस चोर, खुल जासिमसिम मतलब वो खुल जाता है, ये ऐसा ही है, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मतलब कई चीज़ें खुल जाते हैं, अब ऐसा करते हुए, मैं ये नहीं कह रा कि ये सही या गलत है, लोग अपना जीवन ऐस चलाते हैं. इसमें कुछ नहीं है. मगर ऐसा करते हुए आपके अंदर प्रेम की एक तीवर भावना को जानने की संभावना नश्ट हो जाती है. आप लगातार ये देखते हैं, मैं इस व्यक्ति से क्या पा सकता हूँ? मैं उस व्यक्ति से क्या होते हैं तो ये आपका आनंद साजा करने की बात होती है इसका मकसद है कि अगर वो इससे अच्छूते हैं तो किसी तरह उन्हें इससे चुएं बजाए ये देखने की कि आप उनसे क्या निचोड सकते हैं आपके जीवन की सारी बुनियाद बदल जाएगी हाँ और नहीं इस अर्थ में सेक्शूयलिटी उसे सीमित नहीं करती बलकि बहुतिक के साथ अत्यधिक पहचान उसे सीमित करती तो असल में ये सेक्शूयलिटी नहीं है जो बाधा बनती है बलकि वो भौतिकता से जो जुड़ाव पैदा करती है वो निश्चित रूप से बाधा बन जाती है ये सवाल उस चिटपुट जानकारी उस गौसिप से आया है जो आपने सुना है कि किस तरह आप अपने ही वीर्य को आत्मसाथ करके उसे अपनी उच्चितर संभावना तक उठा सकते हैं हाँ ये सच है साथ ही कोई परहेज के कारण ऐसा नहीं करता अपनी उर्जा को आंतरिक बनाते हुए आप ऐसा करते हैं सिर्फ ऐसा नहीं है कि कोई सेक्स से दूर रहता है और अचानक उसकी उर्जा संगाठित होकर उपर बढ़ती ये सच नहीं अगर आपकी उर्जा संगाठित होती है और बढ़ने लगती है तो सेक्स्वालिटी की जरुवत आपके लिए खत्म हो सकती मगर ये आपको अक्षम नहीं बनाती ये आपको नपुनसक नहीं बना देती मगर उसकी जरुवत खत्म हो जाती अब वो एक मजबूरी नहीं रह और सिर्फ यही चीज नहीं सारी बाधायें खत्म हो जाती हैं मुख्य रूप से अधिकांच सेक्श्वालिटी जो धर्ती पर है वो एक तरह की मजबूरी के कारण है है ना वो आदत से मजबूर होना है जब आप छेतन हो जाते हैं जब सारी बाधायें गायब हो जाती है य वो हमेशा सोचते हैं आध्यात्मिक्ता बनाम सेक्शुयलिटी, इनका कोई संबंध नहीं है, वो आपस में जुड़े नहीं है, एक शरीर का है, दूसरा एक अलग आयाम है, ये सिर्फ इसलिए क्योंकि लोग, क्योंकि दुनिया के धर्म, नैतिक स्कूल और नीतिवाद स्कू एक मात्र तरीका ये है, कि आप इससे दूर रहें, क्योंकि कहीं न कहीं, आप एक इंसान की सरल बायॉलोजी को समझ नहीं पाते, ये एक तरासदी है, कि आप साधारन बायॉलोजी को स्वीकार नहीं कर सकते, आपको या तो उसका जश्न बनाना होता है, या उसे नाली में फिंक देना होता है, दोनों ज़रूरी नहीं है, आप उसकी सीमाओं को देख सकते हैं, और उसकी संभावनाओं को देख सकते हैं, तो अगर सेक्स की अपवित्रता के कारण आपकी आध्यात्मिक्ता में बाधा पड़ रही है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका जब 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 ही आपवित्र है, तो आपके लिए संभावना कहा हैं, आपके लिए कोई संभावना नहीं, सिर्फ अगर आप कहीं और से गिरते, अगर सारस आपको गिरा जाता, तभी आपके अध्यात्मिक होने की कोई संभावना होती, अगर आपकी मा ने सामान्य रूप से जन्मन दिया है तो आपके लिए कोई संभावना नहीं एक छे साल की बच्ची एक दिन स्कूल से घर लोटी और पूछा ममा मैं कैसे पैदा हुई थी मा शर्मिन्दा हो गई वो बोली एक सारस तुम्हें गिरा गया वो बोली ठीक है उसने लिख लिया ममा आप कैसे पैदा हुई थी मुझे भी एक सारस ने गिराया था ममा नानी कैसे पैदा हुई थी उन्हें भी एक सारस ने गिराया था फिर वो बच्ची गंभीर हो गई और वो नीचे जाकर बैठ गई और अपने होमवर्क में कुछ लिखना शुरू कर दिया मा असहज महसूस कर रही थी उसने खाना पकाना खत्म किया तब तक लड़की ने अपना होमवर्क पूरा कर लिया था और किताब वहीं छोड़ दी थी उसने जाकर उसे पढ़ा तो फैमिली ट्री के बारे में निबंध था बच्ची ने लिखा था मेरे परिवार में तीन पीडियों से किसी का जन्म कुदरती रूप से नहीं हुआ है तो मूर्खता पूर्ण विचारों के कारण हम या तो किसी चीज को बढ़ा चड़ा कर कहते हैं या अनवश्यक रूप से उसे दबाने की कोशिश करते है इसकी आपके जीवन में एक भूमिका है अगर आप इसे बहुत बड़ा बना देंगे तो आपका दिमाग विकरित हो जाएगा अगर आप उसे मिटाने की कोशिश करेंगे तो आपका दिमाग और अधिक विकरित हो जाएगा आखिरकार अब मैं बोल रहा हूँ ये एक तरह की उर्जा है आप मेरी ओर देख रहे हैं ये एक तरह की उर्जा है आप मुझे सुन रहे हैं ये एक तरह की उर्जा है, ये एक ही जीवन उर्जा की अलग-लग अभी व्यक्तिया हैं, है ना? अब sexuality भी उसी उर्जा की एक अलग अभी व्यक्ति है अब व्यक्ति को तै करना है, कि उसकी उर्जा का कितना हिस्सा वो किस दिशा में भेजना चाहता है क्यूंकि आखिरकार आपकी उर्जा सीमित है, है न? देखे ये ऐसा है, आपकी आये मान लीजे आपकी मासिक आये 5000 डॉलर है कितना घर के किराय के लिए, कितना खाने के लिए, कितना बढ़ाई के लिए, कितना सिर्फ मनुरंजन के लिए, कितना छुटियों के लिए आप बाढ़ते हैं, है ना, कल सुभर, आपको तनखा मिली, शाम में आप बाहर गए और उसे उड़ा दिया, अब अगले महीने परिशानी हो जाएगी है ना, हाँ, आपके बास क्रेडिट काड है मगर, आपके जीवन में सब कुछ, अगर आप अपने जीवन को समझदारी से चला रहे हैं, आपके जीवन में सब कुछ, आपकी समझ, आपकी जरूरत और आपकी शमता के अनुसार बांटा हुआ है, है की ने, हाँ, आपका पैसा, समय, उर्जा, क्या सब कुछ बांटा हुआ नहीं हैं, जिस तरह आप उसका प्रबंध करना चाहते हैं, ये भी वही चीज है, कितना होना चाहिए, पहले तो क्या आपको उसकी जरुरत है, या आप उसे कर रहे हैं क्यूंकि आप सामाजिक रूप से बाध्या हैं, अगर जरूरत है और मैं आपको उसे रोकने के लिए कहता हूँ, तो आप विकृत हो जाएंगे, क्यूंकि वो सब आपके दिमाग में होगा, अगर कोई आपको कह रहा है, तुम ही ये करना है, अगर तुम इसे नहीं करोगे, तो तुम नॉर्मल नहीं हो, तो दूसरी तरह की विकृती आएगी, दोनों जरूरी नहीं है, आखिरकार आप किसी पुरुष्यस्त्री के पीछे नहीं जा रहे हैं, आप सुखत्ता के एक स्तर के पीछे जा रहे हैं, एक बार आप एक स्तर के सुखत्ता का अनुभव कर लेते हैं, तो क्या आप इसमें और गहराई तक नहीं जाना चाहेंगे? क्योंकि जो भी सुखत्ता घटित हुई, शायद आपने दूसरे व्यक्ति का इस्तिमाल किया, मगर सुखत्ता आपके भीतर घटित हुई. सही है? तो मान लीजे, वैसे भी सुखत्ता आपके भीतर घटित हो रही है. दूसरा व्यक्ति उसे खोलने की बस एक चाबी है. क्या आप नहीं चाहेंगे कि चाबी आपके हाथ में ही हो? हाँ? कि अगर आप इस तरह बैठें, आप पूरी तरह आउन हो? आपको किसी की जरुवत नहीं है? नई, देखिए, कोई चीज, आपके जीवन में कोई चीज, चाहे सुक के लिए हो, पैसे, प्रेम, ये, वो, चाहे किसी भी चीज के लिए, जैसे ही आप दूसरे व्यक्ति पर निर्भर हो जाते हैं, इस धर्ती पर कोई भी वास्तव में भरोसे लाइक नहीं है. है ना? मैं हर जगह से ये शिकायते सुनता रहता हूँ. कुछ लोग, आम तोर पर महलाएं शिकायत करती हैं, कि उनके पती बहुत ही शरीर केंद्रे थें. कुछ महलाएं लगातार शिकायत करती हैं, वो मुझ पर उंगली भी नहीं उठाता. जो भी होता है, वो एक समस्या है, क्यूंकि वो कभी उस तरह नहीं होगा, जैसे आप चाहते हैं. जब तक दूसरा व्यक्ति शामिल है, कुछ भी सौब प्रतिशद आपकी मर्जी से नहीं होगा. है की नहीं? हाँ या ना? वो कभी नहीं होगा. इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप भगवान से शादी कर लें, फिर भी ऐसा नहीं होगा. जब तक आपके अस्तित्व का तरीका, सुख और खुशी की आपकी भावना, दूसरे व्यक्ति पर निर्भर है, आपको हमेशा शिकायत रहेगी. कोई फर्क नहीं पड़ता कि दूसरा व्यक्ति कितना शांदार है. तो इस संदर्भ में, लोगों ने भ्रह्मचारे की बात की होगी. क्यूंकि उन्होंने कहा, थोड़ा विराम दो. क्यूंकि किसी से सुख निकालने के लिए, आपको कई चालें चलनी पड़ती हैं. वो आराम से नहीं हो जाता. इसे कोर्टिंग कहते हैं. एक बार कोर्ट में चले जाएं, फैसले का दिन आ जाएगा. उसमें काफी समय, प्रयास, उर्जा और तमाम दूसरी चीज़ें लगती हैं. निराशाएं, इर्शाएं, समस्याएं, सब कुछ उससे जुड़ा होता है. तो किसी ने कहा, उन चीज़ों से थोड़ा दूर रहकर देखो, कि क्या इसे आंत्रिक रूप से पैदा किया जा सकता है? और फिर लोगों के साथ रहना आपके प्रेम के कारण अधिक होगा, आपकी जरूरत के कारण नहीं. जो निश्चित रूप से लोगों के साथ रहने का एक बहतर तरीका है, है ना? ये निश्चित रूप से दूसरे इंसान को सम्मान देने का बहतर तरीका है, है किने? इस पर थोड़ा ध्यान दीजे, उस पर और उस पर और उस पर ध्यान देने के बजाए, इस पर थोड़ा अधिक ध्यान दीजे जितना आनंद कोई दूसरा आपके लिए पैदा करेगा, ये उससे कहीं ज्यादा आनंद पैदा कर सकता है